वेलकम तो अल एक्जाम्प्लेज, हम रोहित, आज हम मैथमेटिक्स में कैले हमिलिटन थियोरम देखेंगे, काफी इंपॉर्टन थियोरम है, और गेट में से कोशन आते हैं, और काफी इजी है, तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मैं बता दूँ, इसमें करेक्टरिस्टेक एक जिनको नहीं पता, वो सुन ले एक बार क्या होती है, थेकिए, एक्टरिस्टेक førेशिचन क्या होती है, तो वो होती है, यह मैनस लैमडााइगंडा आई, टोटल का बैक्टेट, का रैक्टू जीरो, ओके, तो यह होती है, हमारी करेक्टरिस्टेक若ेक वесь से अप्यक्य भी square matrix है चाहे वो 2 x 2 की हो चाहे वो 3 x 3 की हो या 4 x 4 की हो कैसी matrix होने चाहिए square matrix होने चाहिए square matrix है तो वो क्या क्या करती है characteristic equation को खुद के उसका कोई characteristic equation होगा उसको वो क्या करेगी satisfy करेगी यह चीज कहले Hamilton theorem कहती है चले example के तोर पे एक matrix A दी हुई है फिक है इसकी value दी हुई है 5, 4 and 1, 2 चलिए अब equation क्या होती है characteristics A minus lambda E equal to 0 तो इसमें क्या put करना है बस A की value put करेंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे यहाँ देख लिए तेहें जल्दी से तो क्या होगा 5 minus lambda 4, 1 और 2 minus lambda यह हो जाएगा ओके यह value आएगी अब इसको हम solve करते हैं तो इसको solve करने पे क्या आएगा हम हमारे पास जब इन दोनों को solve करेंगे तो यह आजाएगा total solve करने पे lambda square minus 7 lambda plus 6 equal to 0 यह एक equation आई अब ठीक है अब यहाँ पे क्या करना है हमको जहाँ जहाँ lambda है वहाँ वहाँ पे हमको a put कर देना है तो a square minus 7a plus 6 equal to 0 हो जाएगा अब a square कैसे निकालेंगे a square क्या होगा a matrix into a matrix होता है solve कर लेते हैं जल्दी से 5 4 1 2 तो 5 4 1 2 अब इसको जब हम solve करेंगे आपने multiplication पढ़ा ही है matrix का और जिनों नहीं पढ़ा है तो वो मेरे previous video देख ले और यहाँ पर में बता देता हूँ देखे row column का row में row का column में इस type से होता है और same element में होता है into ठीक है detail के लिए आप मेरे multiplication वाले video देख लीजी जब इसका हम multiplication करेंगे यहाँ पर value आएगी 29, 28, 7 and 8 यह आगई हमारी a square अब देखे a square आगई यहाँ पर अपन पुट कर सकते हैं अब हम यहाँ पर क्या करेंगे left hand side और right hand side लेके चलेंगे ठीक है तो हम देखें यहाँ पर a square की value पुट करते हैं 28, 29, 28, 7, 8 minus 7 times of a a क्या था हमारा a था 5, 4 and 1, 2 ठीक है plus 6 यह हमने क्या लिया left hand side ले लिया ठीक है left hand side ले लिया अब इसको solve करेंगे क्या value आजाएगी जब इसको हम पूरा solve करेंगे तो जो value आएगी वो क्या होगी 0 आएगी तो इस type से हम इसको लिख सकते हैं 1, 0, 0, 1 अगर वहाँ पे कुछ नहीं है तो आप identity matrix लिख सकते है जब solve करेंगे तो इसकी value क्या आएगी 0 आजाएगी जो हमें right hand side में मिली वो lh is equal to right hand side ठीक है तो यह हो गया अब इसका एक और फायदा है इससे हम direct inverse भी निकाल सकते हैं केले Hamilton theorem के त्रू जैसे दिया हुआ equation आगया हमारा अब इसको हम जब solve करेंगे तो equation निकाल के देखते है a square minus 7a plus 6i लिख सकते है equal to 0 अब क्या करेंगे 6i यही पे रहने देते है बाकी को transfer कर देते है right hand side पे क्या हो जाएगा यह 7a minus a square अब a inverse का into कर देते हैं तोनों side क्या value हो जाएगी यहाँ पे अ inverse into a 1 हो जाएगा यह क्या हो जाएगा a inverse into a square a हो जाएगा यह हो गया तो यहाँ 1 है तो यहाँ पे आप 1 के जगे हम आई भी लिख सकते हैं तो 7i minus a तो यहाँ 6i inverse अब a inverse की value क्या हो जाएगी यहाँ से 1 by 6 और 7i minus a तो यह value हम इससे निकाल सकते है direct A inverse तो A inverse निकालते हैं चलिए A inverse निकालते हैं A inverse क्या होगा जल्दी से 1 by 6 of 7i 7i की कौन क्या लगस अपते है 7, 0, 0, 7 यह क्या minus A, A क्या था हमारा 5, 4, 1, 2 अब solve कर लेते हैं इसको solve करने पे value क्या हो जाएगी 1 by 6, 7 minus 5 2, 0 minus 4, minus 4 0 minus 1, minus 1 10 minus 5, यह value आगई तो यह जो value आई है क्या आगई A inverse आगई तो कहले हमेलिटन से आप दो चीज प्रूफ कर सकते हैं एक तो LHS equal to right hand sign और दूसरा A inverse निकाल सकते हैं यह काफी important theorem है, इसमें question काफी आ जाते हैं तो easy भी है और ज्यादा कुछ आपको करना भी नहीं है, बस आपको याद रखना है कुछ question देख लिते हैं gate के, ठीक है, एक question दिया हुआ है, बोल रहा है P एक matrix है P matrix दी हुए है P की value है, 1, 2 0, 1, अब बोल रहा है इसकी characteristic equation find कीजे तो क्या होता है characteristic equation तुरून कैसे आ जाएगी बस lambda पूट कर देना तो 1 minus lambda into 1 minus lambda equal to क्या हो जाएगा minus minus 0 equal to 0 तो यह हाँ से क्या है 1 minus lambda, 1 minus lambda तो यह क्या होगी, 1 minus lambda का square जब equation को वो करेंगे तो lambda square plus 1 minus 2 lambda equal to 0 यह आ गी equation अब जाजा lambda है, वहाँ क्या पूट कर देना है पूट कर देना है तो p square minus 2p plus 1 equal to 0 यह आ गए हमारी characteristic equation तो इस type के question आ जाते है 1 के जगे आप आई भी लिख दें तो इस type के question gate में आते हैं ओकी, यह चीज है तो friends, यह वीडियो आपको अगर पसंद आया हो तो please इसे like करें, share करें और चैनल को subscribe करें जिन्होंने subscribe नहीं किया है और जिन्होंने subscribe कर लिया है तो subscribe button के बाजू में bell को भी on कर लें ताकि आपको नई वीडियो आने पे मेरे notification मिल जाए और please आप में friends के साथ share करें और कोई भी doubt हो तो आप बेजज़क मुझे comment कर सकते है मैं कोशिश करूँगा कि आपके doubt के लिए कर सकूँ और इसी के साथ हमारा matrix वाला chapter एंड हो जाता है अब next वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा differential calculus की उसमें हम numerical plus theory तोनों देखेंगे काफी important subject कह सकते हैं आप उसको और काफी question आते हैं उससे भी maxima minima से तो आप देखते रहिए